Hello guys, welcome to Satyam computer expert. Guys, जो स्टूडेंट SSC, HSSC, LDC, UDC और डेटा एंट्री जॉब की परीक्षा देते हैं, उनके अंदर काफ़ी बार computer के कुछ एक महत्वपूर्ण क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं जो अच्छे से बच्चे न समझने की वजह से उनका गलत आंसर देकर आते हैं। तो आज की वीडियो में हम उन्हीं पे चर्चा करेंगे। तो गाइस, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो टाइम टू टाइम आपको मिलता रहे। गाइस, वीडियो आपको कंप्लीट देखना है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अब चलते हैं हमारी वीडियोज़ के ऊपर। तो गाइस, सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो हमारा रहेगा, computer साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? तो यहाँ पे ऑप्शंस अवेलेबल है पाँच दिसंबर, चौदह दिसंबर, बाईस दिसंबर और दो दिसंबर। तो गाइस, हर साल दो दिसंबर को computer साक्षरता दिवस मनाया जाता है। तो इसका आंसर डी है वो करेक्ट रहेगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन टू कि मेनू पर प्रत्येक एक विशेष कार्य करता है, क्या? सर्वर, क्लाइंट, कमांड, नोट्स। तो गाइस, यहाँ पर जो ऑप्शन सी है कमांड, वो इसका करेक्ट आंसर रहेगा कि मेनू पर प्रत्येक कमांड एक विशेष कार्य करता है। ओके गाइस, तो अब चलते हैं हमारे क्वेश्चन नंबर थ्री पे। तो हमारा जो क्वेश्चन नंबर तीन का है वो रहेगा, computer सिस्टम्स को कमांड भेजने के लिए खालिस्तान स्क्रीन पर डिस्प्ले हुए चित्र, यानी जिन्हें हम आइकन्स कहते हैं, वो कौन सी स्क्रीन्स के ऊपर डिस्प्ले होता है, ये इसके अंदर आपसे क्वेश्चंस पूछा गया है। तो गाइस, यहाँ पर कमांड आधारित user interface, systems utility, GUI, इनमें से कोई नहीं। तो गाइस, जो जीयूआई है जिसको हम डेस्कटॉप कहते हैं, वो आपका ग्राफिक यूजर इंटरफेस होता है। तो ये आपका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। तो अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चार का है, वो क्या है कि किस शब्द का प्रयोग वर्तमान में प्रयुक्त विंडो के वर्णन के लिए किया जाता है। तो गाइस, जब computer सिस्टम स्टार्ट होता है तो आपको जो फर्स्ट स्क्रीन मिलती है या फर्स्ट, उसको हम डेस्कटॉप कहते हैं, उसी के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। तो प्रदर्शन क्षेत्र, मॉनिटर और सक्रिय विंडो या वेब विंडोज। तो इसका जो सही आंसर है वो रहेगा आपका ऑप्शन सी, ओके, यानी ऑप्टिव सक्रिय विंडो। ओके गाइस, अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर पाँच का, वो देख लेते हैं कि हार्ड डिस्क से डिलीट की गई फाइलें कहाँ भेजी जाती हैं। तो गाइस, ऑप्शन है recycle bin, floppy disk, clipboard, motherboard. तो हार्ड डिस्क से आप फाइल्स, फोल्डर्स कुछ भी आप डिलीट करोगे तो वो आपका डायरेक्ट रिसाइकल बिन के अंदर ही भेजा जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन जो ए है वो इसका करेक्ट आंसर होगा।
ऑप्शन यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लेते हैं। कॉपी कमांड कहाँ सेव करती है? पेस्ट में, प्रिंटर में, डेस्कटॉप पर, क्लिपबोर्ड पे। तो गाइस आपको बता देते हैं कि आप कहीं पर से भी डेटा को कॉपी या कट करते हो तो वो डेटा जब तक आप पेस्ट करते हो उस समय के अंतराल में कहाँ पे रहता है। ओके, तो जब भी आप क्लिप कॉपी या पेस्ट करोगे, कोई भी चीज़ को कट या कॉपी करते हो तो वो आपका क्लिप बोर्ड के ऊपर सेव होता है। ओके गाइस, ये क्वेश्चंस interview में भी पूछा जाता है। तो अगला क्वेश्चंस देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सात का, कि विंडोज़ 95, विंडोज़ 98 और विंडोज़ एनटी किस नाम से जाने जाते हैं? Modem, domain name, operating system, processor. तो गाइस आप सबको पता है कि जो विंडो है वो आपका क्या है, एक ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो विंडोज़ 95, 98 और नाइन विंडोज़ एन टी है वो क्या है आपके ऑपरेटिंग सिस्टम्स है। क्वेश्चंस नंबर आठ का हम देख लेते हैं कि टास्क बार किस पर होता है? स्क्रीन के टॉप पर, स्टार्ट मेनू पर, स्क्रीन के बॉटम पर या फिर कभी क्लोन्स टूल बार पर। तो गाइस जो आप विंड जब computer को ऑन करते हो तो जो फर्स्ट स्क्रीन आपको मिलती है जिसको आप डेस्कटॉप कहते हैं, उसको हम स्क्रीन्स भी कह देते हैं। तो गाइस जो टास्क बार है वो आपको स्क्रीन के बॉटम पर ही मिलता है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन सी है वो आपका करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नौ का देख लेते हैं कि किस पर लोकेटेड आइकन से आप रिसाइकल बिन एक्सेस करते हैं। तो गाइस डेस्कटॉप पर, हार्ड ड्राइव पर, प्रॉपर्टीज डायलॉग बॉक्स पर और शॉर्टकट मेनू पर। तो गाइस जब आप computer को ऑन करते हो तो रिसाइकल बिन ही एक ऐसा आइकन है जो आपको डेस्कटॉप पर अवेलेबल मिलता है, जिसको आप डिलीट भी नहीं कर सकते। ये क्वेश्चंस आपका interview के अंदर भी पूछा जाता है। तो यहाँ ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा डेस्कटॉप पर। अगला क्वेश्चन है टेंथ का, वो देख लेते हैं। कब तक रिसाइकल बिन आइटम स्टोर करता है? आपके खाली करने पर, दूसरे यूज़र के लॉग ऑन करने पर, computer बंद होने तक, इनमें से कोई नहीं। तो गाइस आपको बता देते हैं कि रिसाइकल बिन में तब तक आइटम स्टोर रहता है जब तक आप उसको डिलीट नहीं करते हैं। तो गाइस वीडियो आपको अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इंफॉर्मेशंस के साथ।